Hello everyone, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, स्वागत है आपका अपने चैनल billioneducation पे। तो गाइस, हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं आपके Economics का chapter number 9, market and capital market, money market and capital market in India. So जो पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं गाइस, अगर आप वापस से हमारे चैनल के साथ जुड़ना चाहते हैं और साथ ही साथ हमें सपोर्ट करना चाहते हैं और अपनी जर्नी में आप और पढ़ाई करके आगे बढ़ना चाहते हैं, तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों में से शेयर करना जहां भी आपको मौका मिले, और वीडियो को लाइक करना तो कतई मत भूलना। तो आगे बढ़ने से पहले गाइस, हम लोग हमेशा एक कोट यूज़ करते हैं, तो आज का कोट है स्वामी विवेकानंद जी के नाम पे। So the quote is like, the greatest religion is to be true to your own nature, have faith in yourself. दो चीज किसमें होना चाहिए आपको, ट्रूथ होना चाहिए आपको कि आप कैसे वो पहचान जाइए खुद के अपने नेचर के बारे में, क्या आपको पसंद है, क्या नहीं पसंद है, क्या चीज़ें आप करना चाहते हैं लाइफ में, क्या नहीं कर सकते आप, वो सब की रियलिटी जानना और अपने में वो सब जानने के बाद विश्वास रखना कि जो भी चीज़ें जो भी सोच रहे हैं आप कर पाओगे और सक्सेसफुल रहोगे उस चीज़ में। तो it is authenticated information because there is very much fake information also in the market. So Indian Express की ये कोट है तो ये लोग सोच समझ के यूज़ करेंगे, because there is something very dangerous in society कि किसी और की बात को कुछ और बता के लोग, आ, यूज़ करते हैं, यूज़ करते हैं गलत इन्फॉर्मेशन को, जो ट्रुथ नहीं है उसे कोट यूज़ करते हैं। जैसे लाइक कि मैंने बहुत बार बोला है, बुद्धा की, अ, फोटो लगा के बोलते हैं everything is fair in love and war. Buddha was against both of them, love and war. He was not in favour of love like कि, um, uh, पर्सनल लव, वो अपने आप को जानो पहचानो इसी में विश्वास रखते थे। So I saw that quote and many people also was using that quote. और वॉर के तो कम्प्लीटली अगेंस्ट ही थे। uh, हिंदुइज्म में बहुत उस टाइम पे जब बुद्धा का जन्म हुआ था तो बहुत वॉर हो रहा था और वो उसी से छुटकारा चाहते थे। He wanted peace in this society, so he came up with the idea कि आप शांति में बिलीव रखिए। तो अच्छे कोट्स यूज़ करिए, ऑथेंटिकेटेड कोट्स यूज़ करिए, और ये आपको billioneducation हमेशा बताते रहेगा कि क्या सही है क्या नहीं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, हम लोग आज के लेक्चर को शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले hi Ankita ji, thanks a lot for joining. Hello hello hello. <coughs> Arpita ji, thanks a lot, thanks a lot everyone for joining. Good morning, good morning everyone, good morning. Hopefully आप लोग बहुत अच्छा कर रहे होंगे। God bless you all. Like करते रहिएगा इस चार लोग देख रहे हैं, लाइक एक है, बोलना ना पड़ेगा इस, it means a lot to us. Okay okay, thank you, thank you Ankita ji. It reflects your personality कि आप लोग खुद में अच्छे हैं कि एटलीस्ट अप्रिशिएट कर रहे हैं किसी को, भले आ, पता नहीं मैं इतना अच्छा भी कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं। Thanks a lot, thanks a lot. This journey is very awesome just because of you people. Thanks a lot, thanks a lot for giving me chance at least to teach. एक सेकेंड गाइस, ओके चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। हम लोग आज हम करने जा रहे हैं structure of money market in the India. Structure function, ये सब वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं दोस्तों। आप लोग जब पढ़ाई करें रियल में तो ये जब क्वेश्चन जैसे पूछा जाए, चाहे कोई इंटरव्यू आप क्रैक करना चाहते हैं या फिर कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं या फिर गवर्नमेंट एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर अपने स्टेट बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए, आप लोगों को कुछ वर्ड्स की मीनिंग और उसके शब्द बहुत अच्छे से समझाना चाहिए। जैसे स्ट्रक्चर मतलब कैसे है पूरा सेटअप इंडिया के अंदर, ठीक है। <clears throat> डाइकॉटमस, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग guys. The money market in India is dichotomous in by nature. Di मतलब होता है दो, कॉटमस मतलब दो नेचर का है, ठीक है। अब ये डाइकोटमस मतलब क्या, हमारे यहाँ डाइकोटमस क्या है, डाइकोटमस क्या है मतलब एक है organise sector as well as unorganised sector. Simple सा पहला पैराग्राफ इसी चीज से डील कर रहा है। एक सेकेंड, ये पैड ऑन हो जाए जस्ट। हम्म, एक है ऑर्गेनाइज्ड, आप लोग को भी एग्जाम में ये वर्ड यूज करना है, और दूसरा है अनऑर्गेनाइज्ड। ऑर्गेनाइज्ड देख लेते हैं, ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड का फर्क क्या होता है। ऑर्गेनाइज्ड मतलब गाइस ये कोई रूल लॉ से बंधा हुआ है और इसमें हम लोग फेथ दिखा सकते हैं, ठीक है। अनऑर्गेनाइज्ड वहीं पे कोई रूल नहीं है, कोई लॉ नहीं है, और इसीलिए ये जनरली लोगों को एक्सप्लॉइट करते हुए पाए जाते हैं। हम Money Market मतलब गाइस क्या बात कर रहे हैं, डे टू डे की लाइफ में अगर आपको पैसे की ज़रूरत है तो आप ध्यान, आप लोग भी जानते होंगे, आप लोग इतने स्मार्ट इनफ हो, मैं सिर्फ आपको रियलाइज़ करा रहा हूँ। समझिए आप बैंक से पैसा ले रहे हैं, लोन ले रहे हैं, that is organised क्योंकि स्ट्रक्चर है उनका।
उनका खुद का स्ट्रक्चर है। और सर्च, अच्छा एक मिनट खत्म कर लेता हूँ, उनका खुद का स्ट्रक्चर है। वहीं पे जब आप जाते हैं कि ये जब अनऑर्गेनाइज देखते हैं गाइस, वहाँ पे कोई स्ट्रक्चर नहीं है, वहाँ पे दो परसेंट ब्याज, तीन परसेंट ब्याज महीने के बेसिस पे, तो सालाना तीस चौबीस परसेंट हो जाता है गाइस वो। तो दैट इज़ एक्सप्लॉयटेशन ऑफ गरीब्स, क्योंकि बैंक भी जल्दी से लोन देते नहीं, बस यही फ़र्क है। चलिए, so the organise sector includes RBI, Reserve Bank of India, commercial bank जैसे कि दोनों government, non government, ICICI, HDFC और पीएनबी जो है, और गवर्नमेंट बैंक है, पब्लिक बैंक है, कोऑपरेटिव बैंक्स ये छोटे मोटे होते हैं, development financial institution, investment institution, discount and finance house of India DFHI, ये सब याद रखिए, ये सब ऑर्गेनाइज्ड है दोस्तों, ये सब के सब ऑर्गेनाइज्ड है। अब unorganised sector on other hand comprise indigenous bankers, indigenous मतलब कहीं गांव में खुद से खोल लिया है, मनी लेंडर्स जो पैसा देते हैं उधार पे, unregulated non bank financial intermediates, और विभिन्न प्रकार के आप पाओगे इंडिया में गाइस। डेढ़ अरब की हमारी जो है पॉपुलेशन है, यहाँ पे हर एक चीज़ पॉसिबल है, पैसा कैसे लिया जाता है कैसे नहीं दिया जाता। तो ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर के बारे में गाइस कि जहाँ पे कुछ भी फिक्स ना हो, ठीक है। तो उसके अलग अलग टाइप्स हैं, जैसे कि छत्तीसगढ़ में ही हर एक ज़िले में अलग अलग टाइप का हो सकता है। आ, आप पाओगे कि उसी तरह से हमारे हर एक इलाके में अलग अलग टाइप के मनी लेंडर्स हैं, अलग अलग तरीके से पैसा देते लेते रहते हैं, ठीक है, कोई खेत के उस, उस पर। सर सेवन चैप्टर भी बाकी है सर, आपने पढ़ाया तो फिर कॉलेज में अच्छे से नहीं पढ़ने टाइम लगेगा। ओके ओके, जनवरी तक और फिर नवंबर तक पोर्शन ख़त्म नहीं होगा, आप नहीं पढ़ाओगे तो हमारा कुछ नहीं होगा। अरे अर्पिता जी, आप लोग हम आप लोग अपने विश्वास रखिए, कर दूंगा मैं, ख़त्म कर दूंगा। I know कि समझा पाऊंगा मैं आप लोग को, तो I will do that thing. Seven chapter का थोड़ा सा बाकी है ना, I know I know, वो वीडियो स्ट्रीम थोड़ी सी रुक गई थी इसलिए हो पाया। Vaibhavi Vemula sir, twelve twelve chapter का, ट्वेल्थ का फोर्थ चैप्टर का जियोलॉजी कब अपलोड करोगे? कोई प्रेशर नहीं है, जस्ट आस्किंग। अरे डियर, कुछ नहीं बच्चा, आप लोग इतने स्मार्ट कैसे, इतने अच्छे आप लोग, सोसाइटी हम लोग को लगती है, देखिए रियलिटी ये होती है। आप कोई बच्चा लिख रहे हैं मेरे को फिर बोल रहे हैं कि मतलब प्रेशर नहीं है, ऐसा कुछ नहीं बच्चा, लिख सकते हो आप लोग, प्रेशराइज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Thanks a lot for using those choices of word, I am very impressed when people use such such words. कोई प्रेशर नहीं है सर, लेकिन कब तक अपलोड करोगे? गुड। एंड वैभवी वेमुला जी का कहना है सर ट्वेल्थ का फोर्थ चैप्टर जियोलॉजी का अपलोड करोगे? हाँ यही लिखा आपने, कोई प्रश्न। अच्छा तीनों बार आपने यही लिखा है, करूँगा करूँगा, नियर फ्यूचर में कर दूंगा। जस्ट आस्किंग एग्जाम्स में कमिंग नियर, अच्छा एग्जाम्स में आपको आ रहे हैं, ओके ओके। वैभवी वेमुला जी आपका नाम बहुत अच्छा है, ब्यूटीफुल सा नाम है वैभवी वेमुला। आप लोग ने शायद से रोहित वेमुला का केस सुना है कि नहीं? रोहित वेमुला Uh, one of the PhD doing students, uh, who hanged himself just because of a university pressure. Do you guys know Rohit Vemula? Rohit Vemula. Um, तो ये स्टोरी थी उनकी, तो वो सब था। तो thank you, uh, Vaibhavi ji, I will start. I know very people, जैसे प्रेम अवचर हैं, आप हैं जो जिनको जियोलॉजी भी चाहिए, सो मैं कंप्लीट कर दूंगा। दैट इज़ द सब्जेक्ट, uh, जिसमें मुझे बहुत अच्छे से पता है सारी चीज़ें, बिकॉज यूपीएससी में मेरा वो ऑप्शनल सब्जेक्ट था। चलिए आगे बढ़ते हैं, मैं उसे ख़त्म कर दूंगा। Money markets in India are located in Mumbai, Delhi and Kolkata. However, Mumbai is only active money market center in India with money flowing from all parts. All centers in India with money flowing all parts of country. तो मतलब क्या है, बड़े सेंटर्स की बात कर रहे हैं। आरबीआई का सेंटर भी मुंबई में, गाइज आप लोग ये बात याद रखिए, छोटे मोटे एग्जाम्स में पूछ भी लेते हैं कि आरबीआई का हेड क्वार्टर कहाँ पे है। उसके सब ब्रांचेस भी हैं, बट जो मेन ब्रांच है उसका वो है मुंबई में। जो आप लोग जो बिल्डिंग देखते हो आरबीआई की, आरबीआई का एग्ज़ाम बहुत अच्छा है। आरबीआई का exam guys one of the best exam है। अगर आप लोग यूपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हो और अभी से आप लोग कर रहे हो तो प्लीज़, उम, उसमें लड़कियों के लिए एंड बहुत लड़कों के लिए भी बहुत अच्छा है, बट आई कंसिडर लड़कियों के लिए बहुत रिस्पेक्टफुल जॉब है। अ, हेमलता सोनी जी, हिस्ट्री तो ख़त्म कर दी हमने, पूरी हिस्ट्री ख़त्म कर दी है। The only thing remaining, remaining is exercise, और वो एक्सरसाइज भी फर्स्ट मैंने शुरू कर दिया है। ठीक है बच्चा, if you want exercise then I will also today I will upload that thing apart from geology. Okay, Ankita Pandey ji कह रही है नहीं। Okay, he was like good student, very meritorious student, पढ़ाई में बहुत अच्छा, पीएचडी कर रहे थे और लिटरली यूनिवर्सिटी प्रेशर के वजह से, आ, और ये सब सारी चीज़ों के जो भी प्रेशर है बच्चे ने, या बच्चे क्या बोले हमसे थोड़े एज में ही रहे होंगे उस टाइम पे, खुद को हैंग कर लिया था। So we don't, whatever be the reason, he should have not hanged himself. Either government should have saved या his friend और his family should have saved him. So that was a very heart warming case. तो जस्ट डिस्कस विद you guys, pressure मत रखना, आप लोग पढ़ाई करते रहिए, एक दूसरे को सपोर्ट करिए। I only expect that thing. और thanks a lot, thanks a lot. और प्रेशर आप लोग नहीं दे रहे, you people are good people, I have belief in the, uh, you people. In the future if I clear UPSC exam, I will be overwhelmed to uh, serve our country, because people like you are there, like Ankita ji, like Arpita ji, Vemu, uh, उसी के साथ वैभवी जी, हेमलता, You people are very much talented, the way you people just in eleven twelfth you are talking. हमारे एडल्ट्स वैसा बात नहीं कर रहे, वो तो झगड़े की ही बात कर रहे हैं, वो षड्यंत्र की बात करते हैं, छोटी छोटी चीज़ों में षड्यंत्र खोजते हैं, सोचते हैं समझ किसी को समझ नहीं रहा है। It's very easy but you see the larger picture of your life, कि ज़्यादा बड़ा पिक्चर देखो क्या करना है, ये छोटी मोटी चीज़ें तो ये जो कुटिलता रहती है ये सब, ये सब छोड़ देना चाहिए। चलिए ऑर्गेनाइज सेक्टर में गाइस जो मैंने बताया था, देखिए डिस्काउंट एंड फाइनेंस ये बार बार आया, आप लोग याद कर लीजिए। D F H, D F H I इसे ही हम बोल रहे थे अभी ऊपर, ये इसी को आपको ग्राफ के थ्रू बता दिया। तो एग्जाम में आप जस्ट गो थ्रू करोगे तो जस्ट इसे देख लेना कि ऑर्गेनाइज सेक्टर में मुझे क्या लिखना है। आपको पॉइंटर्स लिटरली पॉइंटर्स ही बनाने होते हैं कि if they ask this structure I have to start कि डाइकोटमस है, सर ने बताया था why dichotomous, because there are two types का, ऑर्गेनाइज भी जो रूल्स एंड रेगुलेशन से बाउंड है, कोई एक्ट के थ्रू है। अच्छा एक्ट के थ्रू तो मतलब कुछ ने गड़बड़ की, किसी से धोखाधड़ी की, तो आप जाके कोर्ट में जा सकते हो, आप उसकी कंप्लेन कर सकते हो, आपको एक्सप्लॉयटेशन ना हो वैसे रूल्स रेगुलेशन बनाए गए थे। लेकिन अनऑर्गेनाइज में कोई रूल्स नहीं है, कोई रेगुलेशन नहीं है, तो उन्हें आप कोई जाके आपने पैसा लिया है कि नहीं लिया, आपके घर की प्रॉपर्टी के पेपर्स रखे हैं कि नहीं रखे हैं, सो वो सब सारी चीज़ें हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चा। हाँ, सो आई वाज टेलिंग कि आरबीआई का एग्जाम जरूर देना बच्चों, जो भी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ग्रेड ए की जॉब है वो, आ, उसमें बहुत सारे अच्छी अच्छी सर्विसेज हैं। मैथ्स थोड़ा चाहिए, Economics बहुत स्ट्रॉन्ग चाहिए, मैथ्स और Economics दोनों आपको अच्छी खासी चाहिए, तो मेक श्योर करें आप वो एग्जाम भी देना, and that is best exam. रुतबा बढ़ जाएगा, there is no pressure like कि प्रेशर इज देयर वर्क का, लेकिन there is office culture, very organise culture, और इज्जत है वहाँ पर, रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। जैसे कि आपको मालूम है कि जो बैंक्स का आई बी पी ओ का भी देते हैं, तो अगर आप बिलोंग कर रहे हैं समझिए अहमदनगर से या बीड़ से, तो आपको ऐसे गांव इलाके में कहीं दे देंगे जो आपके जोन से न मैच करता हो। मतलब आप ज़िंदगी में समझिए कि बीड़ ज़िले में रहे हो, लेकिन आपको जॉब दे देंगे भंडारा में, या फिर आपको गढ़चिरौली में दे देंगे, इररिस्पेक्टिव ऑफ लड़का हो कि लड़की हो। गढ़चिरौली इज मालूम है नक्सलाइट जोन है, तो वहाँ पे दे देंगे। नो डाउट आपको कंट्री को सर्व करना था आपका, लेकिन क्या होता है पहले आप सेफ्टी सिक्योरिटी तो इंश्योर करो, तो वहाँ पे आपको भेज दिया जाएगा और वहाँ पे आपका ऑफिस कल्चर भी अच्छा होगा कि नहीं होगा, प्लस वहाँ के लोग कैसे बिहेव करेंगे। और आजकल पीपल आर बिकम रिएक्टिव, तो रिएक्ट करेंगे उस तरह से, तो वहाँ पे प्रेशर बहुत रहता है बैंक में। जो या आप एस बी आई या कोई भी पी एन बी बैंक या किसी भी कोई भी नॉन गवर्नमेंट बैंक या गवर्नमेंट बैंक में काम करते हो, बट आर बी आई वहीं पे बहुत अच्छी है, रिस्पेक्टफुल जॉब है। मुझे हमेशा टटड़ा टटड़ा वो म्यूज़िक सुनाई देती है जब आप लोग आर बी आई क्लियर करोगे, हर एक लड़का लड़की के लिए। So that's a very best job.
ओके ओके, ये भी एक्सप्लेन कर दूंगा। This all, this are all my responsibility, as soon as possible I will upload everything. Okay बच्चा, I will upload everything. Okay Ankita ji. <clears throat> चलिए ऑर्गेनाइज सेक्टर से अब कर लेते हैं। The organise sector money market consist of, ये फिर से वही सारी चीज़ें होंगी, कोऑपरेटिव बैंक्स और ये सब सारी चीज़ें। लेट्स डिस्कस। अब हम लोग चल रहे हैं अंदर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ। गाइस एक सेकेंड, हाँ ये सब मैंने डिस्कस किया अभी आप लोग से वापस। अब चलते हैं आरबीआई के तरफ। Every country in the world has a central bank which is at the apex of banking system. आप लोग को पता होना चाहिए जैसे कि कोऑपरेटिव बैंक हो गए। कोऑपरेटिव बैंक्स क्या होते हैं मालूम है? सहकारी बैंक आप लोग सुने, वो आर कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं। उनके लोन के इंटरेस्ट रेट भी कम होते हैं और वो अच्छा पैसा भी देते हैं। जनरली इंडिया में इसमें पॉलिटिशियंस का होल्ड होता है, जी हाँ, क्योंकि ब्लैक मनी यहीं पे पूरी स्टोर होती है, तो पॉलिटिशियंस का होल्ड है इसमें। लेकिन ये अच्छा है, आप इससे पब्लिक को जनरली जो और अच्छी चीज़ें भी होती है कि किसान, फार्मर्स हो गए, लोकल पॉपुलेशन, बीपीएल वाले लोगों को इसमें अपना पैसा जमा करा सकते हैं, कुछ लोन ले सकते हैं छोटा मोटा यहाँ पे, ये अच्छी चीज़ें हैं। और इसी तरह से आप दूसरी बैंक्स भी ले लीजिए, बड़ी बैंक्स जैसे कि गवर्नमेंट बैंक, पब्लिक बैंक जैसे हम लोग बोलते हैं, जैसे S B I, P N B हो गया, बैंक ऑफ इलाहाबाद हो गया, ये सब बड़ी बैंक्स हैं जो गवर्नमेंट की ओन्ड बैंक हैं। साथ ही साथ कुछ प्राइवेट मार्केट, प्राइवेट बैंक्स में से I C I C I, H D F C, Axis bank हो गए, कोटक महिंद्रा बैंक हो गए, ये सब क्या ये बैंक है। इसके अलावा आप लोग कुछ और भी सुने रहेंगे आज, अगर सुने सेविंग बैंक का टाइप है एक, ये सब हम इस चैप्टर में आगे करेंगे गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर ये आप लोग के लिए। आ, ये कोर आपका अच्छा सा डेवलप कर देगा, तो आगे चल के यूपीएससी में ये भी सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी आपको। सो, हर एक सिस्टम ये सबको जो रेगुलेट करता है गाइस, हर चीज़ को, ये सब जो बैंक्स जितने भी टाइप ऑफ ट्रांजेक्शन भी आप करते हो ना, यूपीआई, भीम, पेमेंट ऐप्स जो भी रहती हैं, जैसे कि GooglePay एक पेमेंट ऐप है, बाकी कुछ और नहीं कर सकता वो, आपको डिस्काउंट डिस्काउंट दे देता है, लेकिन अल्टीमेटली वो पेमेंट ऐप है, जस्ट पेमेंट करने के लिए, उसमें आपको बैंकिंग सर्विसेज पूरी नहीं मिल पाती। तो वो सबको कौन रेगुलेट करता है, कौन बोलता है कि ऐसा करो, कौन बोलता है कि ये गलत है, कौन बोलता है कि आपके ऊपर फाइन लगाया जाए, कौन बोलता है कि लाइसेंस कैंसिल होगा, वो सेंट्रल बैंक होती है। अब हर एक सेंट्रल बैंक का नाम अलग-अलग होता है। ये हमारे सेंट्रल बैंक का नाम आरबीआई है, चाइना की central people's bank of China शायद से, ठीक है, आ, तो वो उस तरह से सब जगह का, अब हर जगह का अपना अपना बैंक होता है, central bank. It is in, uh, entrusted with the responsibility of regulating the money market in the country. Money market को कौन रेगुलेट करेगा? आरबीआई, ठीक है। RBI is the central bank of the India. Okay, एक सेकेंड, आजकल हमें इशू दे रहा है, इसको ठीक से जल्दी फट से कराना पड़ेगा। गरीबी में आटा गीला का केस हो गया है, अब ये भी साथ छोड़ रहा है पैड भी। चलिए।
RBI was set on the basis of recommendation of Hilton Young Commission. बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अम, जैसे कि 1929 में ग्रेट डिप्रेशन आया था, मालूम है आप लोग को गाइस। तो उस टाइम पे पूरा वर्ल्ड में कुछ ना कुछ, अ, दहशत चालू था, उथल पुथल चालू था। तो करेंसी बनाने के लिए, उसे रेगुलेट करने के लिए, सिस्टम लाने के लिए और ब्रिटिशर्स को और अच्छे से सारी चीज़ों को लोन विन के स्ट्रक्चर को रेगुलेट करने के लिए वो लोग ने सोचा कि एक सेंट्रल बैंक बना देते हैं। तो आरबीआई बनाया वो लोग ने। RBI act of 1934 provide statutory basis for the function of the bank. Statutory मतलब कि वो पावर कहाँ से, गाइज आप भी आईएएस बन जाते हो या आईपीएस तो आपको पावर दी जाती है, वो स्टैट्यूट लॉ के थ्रू आपको मिलता है। जी हाँ, लॉ के अलावा कुछ ही पावर्स मिलती हैं जो आपको, वो भी लॉ में ही मेंशन किया था कि आईएएस आईपीएस को कहाँ पे पावर मिली होगी। गाइज याद रखना, एक चीज़ थोड़ा सा बता देता हूँ, देखिए लिखा भी RBI commenced operation on first April 1935। देखिए एक्ट है 1934 का, लेकिन वो फंक्शन करना कब शुरू किया, 1935 से, as a private share holders. मतलब क्या, जैसे आज आरबीआई किसकी है, गवर्नमेंट की है, लेकिन जब ये बना था तो ये प्राइवेट था, मतलब जैसे कि अंबानी अदानी टाइम पे उस उस टाइम पे जो थे वो थे उसके ओनर। लेकिन भारत जैसे ही आज़ाद हुआ, पहले चीज़ हमने किया कि इसको नेशनलाइज किया, मतलब गवर्नमेंट के कंट्रोल में लेके आ गए। जी हाँ, in first January 1949, and it is most important constituent of money market. Simple guys, यहाँ तक का इंफॉर्मेशन क्लियर है आप लोग को, यहाँ तक का इंफॉर्मेशन क्लियर है आप लोग को। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब हम चल रहे हैं डेफिनेशंस, पॉपुलर डेफिनेशंस जो है हमारे सेंट्रल बैंक को लेके कि सेंट्रल बैंक होती है। अब सेंट्रल बैंक हमारी नहीं, हमारी तो नाम है हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया नाम है ना उनका। यूएस के भी सेंट्रल बैंक है, चाइना के भी है, श्रीलंका के भी है, बांग्लादेश की भी है, सब लोग के अपने अपने एक सेंट्रल बैंक है। ये बात अलग है कि उनकी सेंट्रल बैंक को जब भी इंटरनेशनली कुछ ज़रूरत होती है तो हमारी इंडिया की आरबीआई उनको रिप्रेजेंट करती है, जो हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ हैं जैसे कि बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, इवन श्रीलंका, मालदीव्स। तो अगर समझे इंटरनेशनल फोरम में कहीं कुछ अच्छी बात चल रही है सेंट्रल बैंक्स के रिफॉर्म को लेके या बहुत महत्वपूर्ण कुछ बात है, तो इंडिया की आरबीआई जाती है, इनको रिप्रेजेंट करती है, फिर आके ये लोग को बताती है कि बंटा है देखिए ये सब हो रहा था, तेरे को भी करने का है तो कर ले। तो इंडिया बड़े भाई का रोल निभाता है। चलिए डॉक्टर एम एस डिकॉक, इनका क्या करना था, क्विंटन डिकॉक नहीं जो प्लेयर वैसा नहीं, ये भी है। Central bank is one of one which constitutes the apex of monetary and banking structure of the country. Apex मतलब टॉप, ये ट्रायंगल देखिए तो ये एपेक्स है।
ये एपेक्स है। तो ये जो एपेक्स है मतलब टॉप पे, तो जितनी भी बैंकिंग सिस्टम किसी कंट्री में होंगी तो ये टॉप पे कौन होगा? जी हाँ, आरबीआई। अब professor W A Shaw, central bank is a bank which controls the credit. Credit मतलब पैसे का जो फ्लो होगा वो कंट्रोल करता है। अब फंक्शन देख लेते हैं, क्या काम क्या करता है RBI. Literally issue the currency. RBI has the sole right to issue the currency notes of all denomination except 1 rupee note and coins. Important information UPSC में पहले पूछी जाती थी, लेकिन अब यूपीएससी ये सबसे निर्वाणा प्राप्त कर चुका है। निर्वाणा मतलब इन सबसे आगे बढ़ चुका है वो। पहले ये पूछा जाता था, लेकिन अभी भी एसएससी, सीजीएल और जितनी भी अदर एग्जाम्स हैं, जितनी भी चाहे स्टेट की हो चाहे, अ, यो वहाँ पे पूछी जाते हैं कि आरबीआई इशू करता है। इशू करता है मतलब वही छापता भी है और वही उसे दो चीज़ होती है, एक तो बनाता कौन है और उसे डिस्ट्रीब्यूट कौन करता है। सिंपल गाइस, सो डिस्ट्रीब्यूट सारी चीज़ों को हमारा कौन करता है? आरबीआई ही करता है। लेकिन यहाँ पे जो मिंट जो बनाता है तो वो सिर्फ सारी चीज़ें 2000 की नोट, 500 की नोट, 200 की नोट, 100 की नोट, 50 की नोट, 10 की नोट, जितनी नोट है सारी। लेकिन एक रुपये का जो नोट है ये चलता है, अभी भी आप लोगों को पता है एक रुपये का नोट है। तो एक रुपये का जो नोट है और साथ ही जितने चिल्लर हैं, जितने भी कॉइन्स हैं, ये गवर्नमेंट के कंट्रोल में है। गवर्नमेंट मतलब सेंट्रल, जो हमारी गवर्नमेंट है उनके कंट्रोल में होता है ये। As per RBI minimum reserve system of 1950, RBI is required to minimum gold and foreign exchange reserves of rupees 200 crore. लेकिन आप लोग को तो अब पता है कि आरबीआई बहुत ज़्यादा पैसा कर चुकी है। तो ये देखिए, आप, आपको एक क्वेश्चन और पूछ जाए कि आरबीआई गोल्ड रखती है और कुछ डॉलर पाउंड यूरोज जमा करके रखी रहती है, तो क्या कोई एक्ट है क्या या कोई, अ, सिस्टम है जिसके थ्रू वो रखी रहती है? तो ये मिनिमम रिजर्व का एक सिस्टम है 1957 का, जिसके हिसाब से उसे मस्ट है कि कितना गोल्ड तो रखना है या फॉरेन एक्सचेंज वर्थ रुपीस 200 करोड़ रखना है। Out of which at least 115 crore should be in gold and 85 crore in the should be in the terms of foreign currency and government securities. तो 200 करोड़ से ऊपर रख सकती है, 1000 करोड़ जितना चाहे, लेकिन 200 करोड़ तो पक्का रखना है और उसमें से पक्का 115 करोड़ का गोल्ड ही रखना है और 85 करोड़ का हमारे यहाँ पे फॉरेन करेंसी रखना है।
मिनिमम इतना है, मैक्सिमम चाहे जितना हो जाए। बैंकर टू द गवर्नमेंट, देखिए बैंकर टू दी मतलब गवर्नमेंट। अब गवर्नमेंट इतनी बड़ी तो गवर्नमेंट की बैंक क्या है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट लाइनें हैं गाइस, इसे याद कर लीजिए। तो मतलब क्या है, ये अगर गवर्नमेंट को कल को लोन वोन लेना है तो उनके लिए बैंक कौन है? आरबीआई है। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया जो है वो आरबीआई है। So RBI act as a banker, agent and adviser to the government. तो बैंक गवर्नमेंट का एजेंट भी कौन है कि गवर्नमेंट को कौन बोलता है गवर्नमेंट लोन लोन ले लो, इस साल अच्छा है, ये ऑफर आया है। जैसे बैंक के एजेंट रहते हैं एच डी एफ सी या आई सी आई घर घर घूमते हैं, तो ऐसे गवर्नमेंट का एजेंट या बैंकर कौन है, वो हमारा आरबीआई है। It transact the business of both central and state governments. Central मतलब चाहे हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट हो चाहे स्टेट गवर्नमेंट, दोनों के लिए यही बैंक है। It accepts money as well as makes payment on behalf of these governments. तो कभी मतलब पैसा भी लेता है फॉरेन से भी या हमारे गवर्नमेंट से भी या हमारे प्राइवेट बैंक से भी, सबसे पैसा लेता भी है और देता भी जहाँ भी गवर्नमेंट का रोल हो। It also undertakes management of public debt. Management तो मतलब कि गवर्नमेंट को एडवाइस करता रहेगा कि कितना डेट आपका हो सकता है, उधारी गवर्नमेंट कितना कर सकती है, बताती है। पूरा हक सरकार का ही है, सरकार जितना कर ले, लेकिन ये मैनेज करते हैं कि सरकार देखिए आप पैसा लेना चाहते हो तो यहाँ से ले लीजिए, इस गवर्नमेंट से ले लीजिए, उस गवर्नमेंट से ले लीजिए, यूएसए से लेना है कि यूके से कि ऑस्ट्रेलिया से कि रशिया से कि चाइना से लेना है, आप कितना पैसा आप उधार देना चाहते हो, तो ये सब बात एडवाइस करती है। लेकिन लास्ट से किसका होता है, गवर्नमेंट का होता है। जैसे कि लास्ट से आपके घर पे आईसीआईसीआई आती है, एचडीएफसी आते हैं लोग, तो लास्ट से आपका ही होता है ना कि आपका आपका डेट मैनेज करते हैं लोग कि सर देखिए आप ये लीजिए तो इतना साल में इतना पैसा हो जाएगा। तो उसी तरह से सेम काम आरबीआई का होता है। It advises the government on wide range of economic issues. तो गवर्नमेंट को एडवाइस भी करते हैं कि इस साल ऐसा होना चाहिए, उस साल होना चाहिए। अगर देखिए एक हमेशा लड़ाई रहती है, आरबीआई को इंडिपेंडेंट होना चाहिए, एकदम अलग होना चाहिए गवर्नमेंट से, या फिर गवर्नमेंट के अंदर होना चाहिए। जैसे कि सारी हमारी पब्लिक इंस्टीट्यूशन जैसे कंपनी है, तो जनरली क्या होता है किसी भी अच्छे सिस्टम में क्या होता है कि ये रहती गवर्नमेंट के अंदर ही है लेकिन इंडिपेंडेंट रहती है। इनका पापा गवर्नमेंट ही है लेकिन इनको इंडिपेंडेंट काम करने का मौका दिया जाता है। आ, पास्ट में जब भी गवर्नमेंट और वर्सेस आरबीआई का रोल होता है, गवर्नमेंट वर्सेस आरबीआई का रोल होता है, तो गवर्नमेंट जब ज़्यादा अपना रोल निभाना शुरू कर देती है, ज़्यादा होशियारी, ज़्यादा लोन मांगती है, ज़्यादा पैसा मांगती है, ज़्यादा लॉ को तुड़वा देती है, मैनेजमेंट ऑफ मनी को चेंज करना चाहती है, आरबीआई वोकल होता रहा है। आरबीआई बोला कि ऐसा मत करिए, तो बहुत सारे हमारे पास्ट के जो भी हमारे गवर्नर्स थे, आप लोगों को मालूम है गवर्नर है, बताइए अभी करंट गवर्नर कौन है, हमारी आरबीआई का करंट गवर्नर कौन है? और आरबीआई वर्सेस गवर्नमेंट, ये हमेशा लड़ाई रहेगी। सो आरबीआई ज़्यादा इंडिपेंडेंट रहनी चाहिए, यूएसए चाहे चाइना में बहुत इंडिपेंडेंट है, लेकिन हमारा करंट गवर्नमेंट ने क्या किया है कि जैसे जो पहले हमारे फाइनेंस मिनिस्टर, फाइनेंस सेक्रेटरी थे, उन्हीं को आरबीआई का गवर्नर बना दिया। अब वो गवर्नमेंट से काम करके निकले हैं मौजूदा गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट के हिसाब से डिसीजन लेते हैं। तो ऐसा नहीं हो सकता, इनके पास इतना पैसा होता है तो इनको अपना इंडिपेंडेंट देश को देख के और बैंकिंग सिस्टम और फ्यूचर को देख के लेना होता है। पॉलिटिक्स का क्या है, वो तो कल पैसा ज़्यादा निकालना पब्लिक में इलेक्शन के लिए तो ज़्यादा पैसा बंटवा देंगे। तो ये अभी करंटली पपेट बन चुका है आरबीआई जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। बैंकर्स बैंक, तो देखिए गवर्नमेंट और सेंट्रल बैंक का, स्टेट बैंक और इनका भी है, बाकी जितने भी कॉमर्शियल बैंक है जो मार्केट में, उनका भी बैंक कौन है, वो लोग भी लोन लेते हैं, वो लोग भी लोन देते हैं आरबीआई को, सब काम करते हैं। ऑल द शेड्यूल्ड बैंक्स, अच्छा शेड्यूल्ड बैंक्स क्या है, आरबीआई के एक्ट है उसके अंदर कुछ बैंकों का नाम मेंशन्ड है कि ये सब शेड्यूल है, शेड्यूल टू बोलते हैं शायद से रेगुलेशन एक्ट में, तो उसके अंदर कुछ बैंकों का नाम मेंशन, जैसे पीएनबी का, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का, तो ये सब शेड्यूल बैंक कहला जाते हैं, सिंपल। अब आप लोग बोलेंगे सर शेड्यूल्ड बैंक क्या है, जो टाइम पे आते हैं टाइम पे जाते हैं, वो शेड्यूल नहीं। आरबीआई के रेगुलेशन एक्ट में जिनका शेड्यूल टू में जिनका जिनका नाम मेंशन, उन्हें बोलते हैं scheduled act. Required to maintain a certain minimum of cash reserve with RBI against their demand and time liabilities. Oh ho ho ho, demand and time time liability ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए कैश रिजर्व रेशियो होता है एक, सीआरआर, ए भाई लिखने तो दे मेरे को अभी। चलिए सीआरआर होता है क्या, कैश रिजर्व रेशियो, मतलब पैसा कैश में ही रखना है। और एक होता है एसएलआर, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। तो आप लोग दो चीज़ पढ़ते रहेंगे कि लॉकडाउन के दौरान सीआरआर को घटा दिया है, मार्केट फ्लो को गवर्नमेंट देना चाहती है, एसएलआर को कर दिया है, ठीक है। आप मुझे बताओगे सीआरआर कितना है अभी? अच्छा, डिमांड एंड टाइम लायबिलिटी क्या होता है, जैसे समझिए कि अभी सौ करोड़ रुपया समझो बैंक के पास है, सौ करोड़ रुपया, तो उसका समझिए कि तीन परसेंट इनको रखना है कैश में, तो मतलब तीन करोड़ रुपया इनको क्या करना है, हमेशा कैश में रखना ही है, ये है सीआरआर। और एसएलआर क्या होता है, ये चाहे तो कैश में या गोल्ड में या सिक्योरिटीज में भी कुछ पैसा रखते हैं, ये एसएलआर है। जैसे कि बताता हूँ, कल को समझो बैंकों के बाहर कुछ ऐसा लाइन लग गया, मतलब कि सबने किसी ने अफवाह फैला दी कि बैंक बंद होने वाला है, और सब जितने लोग डिपॉजिट करके पैसा रखे थे, जितने भी गरीब थे, सब लाइन लगा दिए बैंक के बाहर।
समझिए एसबीआई बैंक बंद होने वाले, ऐसा अफवाह फैल गया, तो ये पब्लिक पूरी लाइन लगा लेगी कई किलोमीटर में कि मेरा पैसा दो, मेरा पैसा दो, सब उतरवाना चाहेंगे। तो ये बैंकों के पास इतना पैसा होना चाहिए कि जो ये एकदम है, ये पब्लिक आ जाए तो एटलीस्ट दे पाए पैसा, समझे। तो वो होता है सीआरआर, ताकि लोगों का बिलीफ सिस्टम बना रहे। एसएलआर क्या होता है, इसी तरह से अगर समझो कि गवर्नमेंट बैंकों को कुछ बड़ा लॉस हो रहा है, कुछ और डील करना है उनको, या तो कहीं डूब रहे हैं वो लोग, तो एसएलआर को यूज़ करके कुछ ना कुछ मेंटेन कर सकते हैं। सिंपल दोस्तों। RBI provides financial assistance to bank, यही होता है demand and time liabilities. Demand और टाइम टाइम लायबिलिटीज मतलब क्या, कितना पैसा दिया वो लोग ने बाहर, कितना पैसा उनके पास है, उसके हिसाब से कैलकुलेशन करके ये परसेंटेज उतना परसेंटेज समझो कि पंद्रह पर एक फोर्टनाइट चौदह दिन में डिसाइड करते हैं कितना पैसा रखना है इनको आरबीआई के साथ। सीआरआर पूरा आरबीआई के साथ होता है, ये क्वेश्चन में पूछते हैं। एसएलआर किसके पास होता है, सीआरआर किसके पास होता है। तो करंट ये जो हमारा होता है cash reserve ratio, cash reserve ratio बोलते हैं सीआरआर, तो ये आरबीआई के साथ ही रखे होते हैं। अच्छा, अब ये क्या होता है गाइस, देखिए फोर्टनाइटली डिसाइड होता है। चौदह दिन में समझिए कि इस बार बैंक के पास पैसा ज़्यादा हो गया, दो सौ करोड़ हो गया है, तो दो सौ करोड़ का तीन परसेंट कितना होता है, ये होता है छः छः करोड़। तो छः करोड़ रुपया ये लोग को रखना पड़ेगा आरबीआई के साथ, समझ गए। चौदह चौदह दिन में ये सब होता है। अगर समझो पैसा घट गया, पचास करोड़ ही बचा अगले चौदह दिन में, तो पचास करोड़ का हमारा जो तीन परसेंट होगा, जो डेढ़ करोड़ होगा, वो रखना पड़ेगा। सिंपल। चलिए, custodian of foreign exchange reserves, custodian मतलब पापा है, संभालता है फॉरेन रिजर्व रेशियो। अच्छा आगे बाकी है, loans and advances are also provided against the approved security. मतलब समझिए किसी बैंक को ज़रूरत पड़ गई कि सर हमको पैसे की ज़रूरत है, थोड़ा पैसा दो ना, तो उन्हें पैसा दे सकता है आरबीआई। और आरबीआई फ्यूचर में देखता है कि मार्केट में पैसा। जी शिवम उपाध्याय जी, जय श्री राम, जय श्री राम, भगवान सबका भला करें। Khushi Vyas ji, thank you sir for taking economy, okay most welcome dear, most welcome. आप ही लोग के लिए सारी चीज़ें हैं, एंजॉय करते रहिए, मज़े से पढ़िए, सारी चीज़ों को समझ के देखना है कि अरे ग्राउंड पे, ताकि नेक्स्ट टाइम जब आप ग्राउंड पे जाएं तो बोल पाए कि billioneducation के सर ने बताया था कि ऐसा होता है, ये है, अच्छा ये इतना रखना। तो ये सब सारी चीज़ें। सीआरआर का पर्पस क्या है, क्यों सीआरआर रखा जा रहा है, कितना है, ये आप लोग का आज का काम है। मैंने दो क्वेश्चन पूछे आप लोग से कि पहला तो गवर्नर का नाम बताना है आप लोग को, सेकेंडली एस सी आर आर, ये चेंज होता रहता है गाइस, सी आर आर और एस एल आर कितना है करंटली, ठीक है। तो आरबीआई का हमने देख लिया गाइस कि वो कस्टोडियन अभी हम लोग कर चुके हैं कि वो सेंट्रल बैंक है इंडिया का, और दूसरा हमने देखा बैंक, बैंकर्स बैंक है, जो बैंक है जो कॉमर्शियल बैंक, उनके लिए बैंक कौन है, आरबीआई है, और गवर्नमेंट के लिए बैंक कौन है, वो भी आरबीआई है। अब हम लोग फोर्थ पॉइंट पे चल रहे हैं, फॉरेन एक्सचेंज। फॉरेन एक्सचेंज मतलब क्या, आजकल फॉरेक्स मार्केट आप लोग सुने ना कि डॉलर में कुछ लोग पैसा जमा करके रखते हैं ताकि अगर फ्यूचर में डॉलर का रेट बढ़े तो उनको फ़ायदा हो जाए। समझे कि आज डॉलर सौ रुपये है तो मैंने इन्वेस्ट कर दिया, मैंने दस डॉलर ख़रीद लिए, तो उसके जो रेट है वो मेरे को हज़ार रुपया खर्चा करना। फ्यूचर में जो डॉलर का रेट है समझिए बढ़ गया, डॉलर का रेट बढ़ गया मतलब इंडिया की वीक हो गई। जैसे कि पहले एक डॉलर सौ रुपये का था तो अब एक डॉलर एक सौ बीस रुपये का बिक रहा है समझिए, या दो सौ रुपये का हो गया डॉलर। चलो तो डॉलर दो सौ रुपये का हो गया तो मुझे कितने का फ़ायदा हो गया, मैंने सौ में ख़रीदा था डॉलर का, दो सौ रुपया मिलेगा मुझे, मतलब सौ रुपया एक्स्ट्रा मिलेगा। तो मैंने हज़ार रुपया ख़रीदा था, हज़ार रुपया मिला, तो ये रहता है। लेकिन लॉन्ग टर्म में आप देखोगे तो इंडिया का क्या होता है, लोग इन्वेस्ट करके रखे रहते हैं क्योंकि इंडिया की करेंसी वीक होती रहती है। आज़ादी के बाद से ऐसा कभी नहीं हुआ कि हमारी करेंसी स्ट्रांग हो पाई है। जैसे कुछ महीनों के लिए होती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में आप देखोगे जब ग्राफ ड्रॉ करोगे डॉलर का, आ, चलो आप लोगों को थोड़ा सा बता देता, लेकिन इसमें पैसा डूब भी जाता है। कुछ लोग हमारे दोस्त भी थे, फॉरेक्स में इन्वेस्ट कर दिए थे, दस हज़ार रुपये तक डूब गया पूरा मार्केट ही। तो वो लोग शॉर्ट टर्म के लिए देखते हैं, लेकिन आप देखोगे सालाना दौर पे इतने सत्तर साल की हिस्ट्री में तो ये रेट बढ़ता ही रहा है। पहले एक डॉलर दस रुपया था, फिर एक डॉलर बारह हुआ, ऐसे करते करते आज कुछ सत्तर पचहत्तर के नज़दीक पहुंच गया होगा। I don't know current कितना चल रहा है, तो ये बढ़ता ही रहता है। तो ये क्या करते हैं बिजनेसमैन लोग, ये इन्वेस्ट करके रख देते हैं इसमें और दस पंद्रह साल बाद इसे बेचते हैं, तो वो उतने टर्म में वो पैसा मिल जाता है। एक महीने में थोड़ी पैसा मिलेगा। ये फालतूगिरी की चीज़ें आप लोग को यूट्यूबर सारे फालतू के कम ज्ञान वाले भी हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं। लालची पूरा समाज, अपना अपना समाज लालची है, तो वो लालच के चलते एथिक्स का एक बहाना बनाते रहते हैं गधे सब के सब, और आप जैसे लोगों का पैसा इन्वेस्ट करवा देते हैं और आपका पैसा अगेन रिच के हाथ में ही जा रहा है। पागलपन है ये छाया हुआ है, कोई रोकता क्यों नहीं इन गधों को। एक गवर्नमेंट इतनी फालतू की बातें कर रही है कि मार्केटिंग करने का एक तरीका है, रोकना चाहिए ना पब्लिक को पैसा, ये एडवाइजरी देनी चाहिए। गवर्नमेंट भी उन्हीं कंपनियों से बंधी हुई है, फालतू का एक आ, लोगों के अंदर विश्वास जगा के रखी है कि बहुत पैसा मिलेगा इसमें, क्योंकि जॉब तो दे नहीं रही है ये लोग, जॉब तो दे नहीं रहे, तो कोई भी चीज़ का या कंपनीज नहीं, तो यही तरीके से लोगों को सोचना है पंद्रह दिन में पैसा डबल, लाख दिया दो लाख, दस लाख दिया बीस लाख दिया करोड़ दिया दो करोड़, फालतू की चीज़ें। मैं बताया बार बार, मैं किसी लेक्चर, देखिए दो हज़ार वीडियो के नज़दीक हमारे हैं, मैंने लेक्चर आफ्टर लेक्चर कहीं ना कहीं दो तीन चार बार बताया है कि स्टॉक मार्केट कैसे यूएस में बहुत अच्छी है और हमारे इंडिया में वो लेवल पे नहीं है। क्यों आप लोग को please last video last video मैंने purposefully first video of money market में बताया था कि मनी मार मतलब हमारे शेयर मार्केट में दिक्कत क्या है, क्यों हम लोग को थोड़ा सा पैसा, अगर आपकी लाख सैलरी दो साल लाख सैलरी है तो कुछ परसेंटेज डाल सकते हैं, लेकिन आपकी सैलरी बीस हज़ार रुपये आप दस बारह हज़ार रुपया डाल दिए किसी के कहने पे, हर एक गधा घूम रहा है मार्केट में जिसको कुछ ज्ञान नहीं है, बोलता है मैंने प्रॉफिट निकाल लिया है। तो ऐसे लालची, ऐसे झूठे, ऐसे पागलपन से घिरे हुए लोगों से बच के रहिए। ये महा बेकार लोग हैं मार्केट में घूम रहे हैं। I am not against stock market, तो इतना नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। RBI is a custodian of the country's foreign exchange reserve. तो इस तरह से क्या होता है, ये जो हम लोग कर रहे हैं ना, ये ऐसे ही बहुत सारा अलग अलग करेंसी हम लोग तो रखते हैं सिर्फ डॉलर के बारे में, ऐसा डॉलर होता है, पाउंड होता है, यूरो होता है, कैनेडियन डॉलर होता है, रूबल होता है, हर एक करेंसी हर एक देश की होती है। तो आरबीआई जमा करके रखे रहती है वो सबको। It has to mention official rate of exchange of rupee as well as ensure stability. तो ये क्या काम करते हैं गाइस, देखिए जब डॉलर के रेट समझिए आज एक डॉलर सत्तर रुपये का है, कल मतलब कल सुबह उठा एक डॉलर अस्सी रुपये का ना हो जाए, ये क्या होगा, इससे मार्केट तबाह हो जाएगा बहुत ज़्यादा। इसको क्या बोलते हैं एक टर्म को, मार्केट में इंस्टेबिलिटी हो जाती है, तो आरबीआई इसे कंट्रोल करता है। तो देखिए डिमांड पे चलता है। देखिए एक डॉलर सत्तर रुपये का और एक डॉलर अस्सी रुपये, मतलब क्या डॉलर की डिमांड बढ़ गई ना, रुपी देखिए कितना सस्ता हो गया। तो वो क्या करेगा, मार्केट में फट से डॉलर रिलीज़ कर देगा, डॉलर की औकात फिर से गिरा देगा और रुपी की औकात अपने आप बढ़ जाएगी, सिंपल। तो आरबीआई ये सब कंट्रोल करता है। आ, अब रेट बढ़ने से क्या फ़ायदा होता है, क्या इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में क्या फ़ायदा होता है, मतलब जब सत्तर से अस्सी होता है अब इंपोर्ट में खर्चा बढ़ेगा या एक्सपोर्ट में फ़ायदा ज़्यादा मिलेगा, ये सब आप हमेशा डिस्कस कर सकते हो। जैसे कि अगर समझे सत्तर से अस्सी हो तो इम्पोर्टर्स को दिक्कत होती है, जो पहले चीज़ वो लोग इंडिया के इम्पोर्टर्स को जो पहले वो सत्तर में खरीदे तो उसी के लिए अब अस्सी भरना पड़ेगा, और एक्सपोर्टर को फ़ायदा होगा जो पहले सत्तर रुपये मिल रहा था अब अस्सी रुपये मिलेगा। ये तो शॉर्ट टर्म, इसके अलावा बहुत डिटेल में होती है, आपको उतने डिटेल में जानने की ज़रूरत भी नहीं है। तो इस तरह से होता है। और जो पैसे सिर्फ फॉरेन से फॉरेन करेंसी होल्ड कर रहे हैं उनको फ़ायदा होगा कि अब अस्सी रुपया मिल जाएगा। तो आरबीआई लेकिन ये चेक करती है, क्योंकि कंट्री ये थोड़ी देखना है कि ये सब करना है कि पूरा लोगों को फ़ायदा मिल जाए। आप लोग सोचोगे फ़ायदा मिलना चाहिए, नहीं, इससे इंपोर्ट एक्सपोर्ट पूरा तबाह हो जाएगा, इसलिए उसे कंट्रोल करती है। तो कभी रुपी को पकड़ लेती है या रुपी को रिलीज़ कर देती है, या कभी डॉलर को पकड़ लेती है, डॉलर को रिलीज़ कर देती है, डिपेंडिंग अपॉन द मार्केट. तो ये सब काम कर, कौन करता है, आरबीआई करती है। RBI also undertake to buy and sell currencies of all members of IMF. तो इनको मालूम है आप लोग आईएमएफ में एक है कि आपको होल्ड करना रहता है, ठीक है, तो ये उनकी भी करेंसी रखी रहती है। एसडीआर बोलते हैं, special drawing rights. Special drawing rights क्या होता है, ये कुछ परसेंटेज किसी कंट्री को, क्योंकि ये क्या होता है बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस ना आ जाए, ये ना हो पाए कि कल को कंट्रीज तबाह हो जाएँ, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिल भर ही ना पाए, तो इसके लिए क्या एसडीआर रखा है। एसडीआर क्या है, मिला जुला, जैसे कि आप समझे कि मैं बोल रहा हूँ एक दुकान में गो आपको सिर्फ आलू मिल रहा है, एक दुकान में सिर्फ आ, ये मिल रहा है, आ, कांदा मिल रहा है, एक दुकान में सिर्फ भाजी मिल रही है आप लोग को, तो आप इंडिया ऐसे डॉलर कंसीडर कर लो, पाउंड स्टर्लिंग रूबल, तो इंडिया ये होल्ड करती है अलग से। साथ ही साथ एसडीआर क्या है, ये बिग बाजार जैसा है कि इसके अंदर सारी चीज़ें हैं, इसके अंदर पाउंड भी है, स्टर्लिंग सब मिला जुला के एक रेशियो है, मस्त कागज़ है ये, तो इंडिया ये भी होल्ड करती है।
सिंपल। चलिए, हर एक कंट्री को होल्ड करना पड़ता है। हमको ये बात करने के अलावा हमारे मिनिस्टर्स क्या बात करते हैं, हुआ कि नहीं हुआ। चलिए, अब कंट्रोलर ऑफ क्रेडिट, क्रेडिट मतलब मार्केट में किसा कितना पैसा घूमना चाहिए उसका भी कंट्रोल करता है। अच्छा, 21 दिन में पैसा डबल, उसमें 21 दिन था, ओके हाँ, 21 दिन में पैसा, होपफुली एटलीस्ट मैं खुशी आ रहे आप आ, अंकिता सॉरी जी, आप वहाँ यहाँ पे हैं, एटलीस्ट कुछ तो जान गए, एक इंसान को तो मैं बता पाया कि ये पूरा मार्केट में लास्ट लेक्चर मैंने अगर आपको टाइम मिले तो देखना कि स्टॉक मार्केट और ये सब कैसे बहुत अनस्टेबल है, ये सब बहुत खतरनाक चीज़ है। तो ये ध्यान रखिए, सबसे सेफ इन्वेस्टमेंट भी है, लेकिन चलिए कभी और बताएंगे। आ, लेकिन ये सब चीज़ें याद रखिए कि ये सब फालतूगिरी की चीज़ें हैं, आप लोग को बहुत नॉलेज चाहिए रहेगा कि आप रियल टर्म में पैसा कमाना चाहते हो। और ये जैसे कि हमारे माँ बाप नहीं बोलते थे संतोष को, संतोष जो करता है उसको भी भगवान सपोर्ट करता है, तो ये सब संतोष वाला बिजनेस है। चार पाँच साल आपको इंतज़ार करना पड़ेगा तब आपको पैसा मिलता है। तो आप संतोष किसको देख रहे हैं, हर एक चीज़ में रिएक्शन हो रहा है, हमको फट से होना चाहिए, फट से होना चाहिए, फट से इलेक्शन जीतना है, फट से हमको रोड बनवाना है, फट से हमको मोदी जी को सपोर्ट कर देना है, फट से हमको किसी चीज़ को हेट कर देना है, मोदी जी को हेट कर देना है हमको फट से, फट से नहीं करना है। ओवर द ईयर्स हमको ये सब सारी चीज़ें देखना पड़ेगा कि क्या अच्छा है क्या नहीं। चलो, As a supreme banking authority of country, RBI has the power to influence the volume of credit created by commercial banks. मतलब क्या होता है, आ, ये भी देखता है कि बैंक्स कितना पैसा मार्केट में दे रहे हैं या ले रहे हैं। जी हाँ, ये भी कंट्रोल करता है। ये ना हो कि अपने औकात से बाहर पैसा ये लोग दे रहे हैं और औकात से बाहर पैसा गवर्नमेंट गवर्नमेंट क्या करती है, अच्छा बताता हूँ। गवर्नमेंट का कंट्रोल गाइस किस पे, बैंक, हमने क्या बोला था, जो समझिए हमारे सेंट्रल बैंक, सेंट्रल गवर्नमेंट है, जो हमारे पूरी हैं, जैसे कि समझ लीजिए पूरी मिनिस्टर्स हैं, उनका, उनके लिए बैंक कौन है, एक हमने बोला आरबीआई है, ठीक है। लेकिन क्या होता है गाइस, जो पब्लिक बैंक होती है, जितनी भी पीएनबी है, एसबीआई है, इलाहाबाद की बैंक है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, इनकी ओनर कौन है, इनकी ओनर गवर्नमेंट है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है इनकी ओनर। तो ये लोग क्या करते हैं, इसको बोलते हैं फ़ोन बैंकिंग। सुनिए, फ़ोन, मैं मोबाइल बैंकिंग नहीं बोल रहा हूँ, वो तो अलग टर्म है, वो अच्छी चीज़ ना कि आप फ़ोन से पेमेंट कर रहे हो। फ़ोन बैंकिंग क्या होती है समझिए, एक कोई बंदा है या बंदी है, समझिएगा, इस बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ आप लोग को, इसीलिए मेरा रोल है कि आप लोगों को सारी चीज़ थोड़े अच्छे से आसान भाषा में समझा पाऊँ। देखिए एक सेकेंड, ये पैड फिर से बंद हो गया, एक सेकेंड। हम्म, समझिए कोई इंसान है, कोई ए है जो इलेक्शन लड़ना चाहता है और सेंट्रल गवर्नमेंट में मिनिस्टर बनेगा, इसकी इतनी पहुंच है सेंट्रल गवर्नमेंट, समझिए कि ये हो गया। तो ये क्या करेगा, अंबानी अदानी किसी से आ, इसने ले लिया पैसा, आ, इलेक्शन जीतने के लिए। तो क्योंकि इलेक्शन में पैसा बांटना होता है, रैली करनी होती है और लोगों को घूस खिलाना पड़ता है, फोर्स मेंटेन करनी पड़ती है, जो बच्चे लोग ग्राउंड पे काम करते हैं उनको महीने का पगार देना पड़ता है, बहुत पैसा लगता है एक मिनिस्टर के पीछे, मतलब मिनिस्टर क्या एक इलेक्शन में। तो ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट पहले बनेगा, तो इसमें बहुत सारा पैसा ले लिया किससे, अदानी अंबानी जी से। तो ये पैसा लेके चलो मिनिस्टर भी बन गया। अब कैसे हेल्प करेगा ये जो पैसा दिए थे अंबानी अदानी जी? गाइस हमारे यहाँ पे आरबी मतलब रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट, मतलब इलेक्शन में आप अपने लास्ट तीन साल का कोई कंपनी सात परसेंट प्रॉफिट दे सकती है, प्रॉफिट के लास्ट थ्री है, समझिए कि कंपनी का लास्ट तीन साल का, तीन साल का प्रॉफिट सिर्फ सौ करोड़ था, इसका सात परसेंट सात करोड़ रुपया कंपनी दे सकती है, इंडिविजुअल नहीं। अब अदानी ग्रुप ऑफ समझिए पोर्ट्स एंड ट्रस्ट वाले अगर वो दे सकते हैं, अदानी जी नहीं दे सकते, लेकिन फिर भी अब आपको मालूम है इंडिया में बोलने के लिए पीछे से सब इंडिविजुअल्स दे रहे हैं। तो समझिए मिनिस्टर बन गया, ए वाला बंदा जो है वो मिनिस्टर बन गया। अब ये इनको अदानी अंबानी जी को, टाटा को हेल्प कैसे करेगा, ये क्या करेगा? इलेक्शन जीतने के बाद अब समझिए कि अदानी जी को फट से पैसा चाहिए, बहुत सारा पैसा, तो पैसा कौन देगा उनको? बैंक्स देंगी। एसबीआई के पास इतना करोड़ों रुपया है, तुरंत लोन हाँ कर दिया जाएगा, फ़ोन बैंकिंग के थ्रू हाँ कर दिया जाएगा कि अरे वो अगर समझो एसबीआई का जो सीईओ है वो बोलता है अरे सर इनका तो आ, लोन इनका रिटर्न नहीं आया, जो पैसा लास्ट टाइम दिया था, इनका उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, ये पैसा नहीं चुका पाते हैं, ये आ, हर बार देखें तो गाइस ये तबाह हो जाते हैं। तो वो क्या बोलेगा फ़ोन लगा के, ज़्यादा होशियार बन गया, पद पे रहना है कि नहीं, परिवार को ज़िंदा रखना है कि नहीं, अब उसे प्रेशर करके वो लोन सैंक्शन कर देगा, जबकि लोन कागज़ के हिसाब से नहीं जा सकता था, उतना सामने से कुछ उनके पास से मिल ही नहीं रहा था कि जिसको अगर वो लोग बोलते हैं ना कि एज ए कॉन्फिडेंस रखें, कल को नहीं पैसा दे पाए तो उसे बेच पाएंगे, कुछ नहीं था। अब आपको माल्या का केस याद आ रहा है? माल्या जी राज्यसभा के मेंबर बना दिए गए थे नॉमिनेट करके। जी हाँ, ये चाहे कांग्रेस चाहे बीजेपी, ये दोनों यही काम करते हैं। तो ये लोग क्या किए, फ़ोन बैंकिंग के थ्रू, जब माल्या का उतना क्रेडिट सपोर्ट नहीं था, सामने से उतने उसके कागज़ नहीं थे, तो आपने लोन क्यों दिया? तो फिर बाद में आ, उसे मतलब वो तो ठीक है उसने लिया, गलती किया, लेकिन ये क्यों हुआ, पूरा सिस्टम कौन रियल गुनहगार है? माल्या के अलावा कुछ लोग और होंगे जिसने फ़ोन बैंकिंग की होगी, फ़ोन पे हाँ बोला होगा कि दिलवा दो, पहले उन लोगों को पकड़ना चाहिए था, क्योंकि माल्या तो बाहर बाहर का है, ऐसे कितने माल्या घूम रहे हैं बाहर, ऐसे लोग हैं जो, लेकिन कोर में तो मिनिस्टर है कोई, कोर में कोई सीईओ है, कोर में कोई आईएएस ऑफिसर है जो ये सब काम करवा रहा था, उसे पकड़ना जरूरी ना, क्योंकि ये तो चलो ये गायब हो गया, लेकिन जब तक ये जो कोर में बैठा हुआ इंसान ये हरकतें कर रहा है तब तक देश का विकास नहीं होगा।
तो आपसे ये सब बातें की ही नहीं जाएंगी। अच्छा, ये सब पार्लियामेंट में डिस्कस क्यों नहीं हुआ? क्या मोदी जी या कोई हमारे जो मिनिस्टर्स वो जानकार नहीं है? नहीं गाइस, इनका एक स्ट्रक्चर चलता है, आप देख लेना, सर्च कर लेना, विश्वास है मुझे। एक समझिए कांग्रेस की गवर्नमेंट है, बीजेपी की गवर्नमेंट है, तो कांग्रेस की गवर्नमेंट का आपको लगता है एकदम झगड़ा करती है बीजेपी से? नहीं, वो पार्लियामेंट में दिखाने के लिए, बाद में चाय कॉफ़ी नाश्ता मिलके पार्टी करते हैं ये लोग। तो ये जो एक दो स्कैम निकलते हैं वो इलेक्शन हराने के लिए निकलते हैं। उसके बाद अगर समझो personal murder case, rape case, dacoity आ रही है और ये सब सारा सिस्टम चल रहा है, तो समझो क्या तुरंत बीजेपी वाले जो पावर में कांग्रेस के सारे मेंबर्स को पकड़वाना शुरू कर देंगे वन बाय वन? नहीं। क्या होगा गाइस, अगर पकड़वाना शुरू करेंगे तो नेक्स्ट टाइम बीजेपी रहे चाहे ना रहे, तो लोगों का विश्वास उठ जाएगा गवर्नमेंट में से। और नेक्स्ट टाइम जब, क्योंकि ये सब भी तो वही काम कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है forty fifty percent member criminals हैं, तो अगर इस बार ये कांग्रेस को गवर्नमेंट को अगर कर रहे हैं तो कल इनके पकड़ाएंगे, तो इनकी गवर्नमेंट अगर हारती है तो कांग्रेस वाले तो सपोर्ट करेंगे कि इन्हें सज़ा ना मिल पाए। तो ये सपोर्ट सिस्टम चलता है, एक दूसरे को इतना उखाड़ के भी नहीं फेंकते। इसीलिए यहाँ पे फ़ोन बैंकिंग जिसने फ़ोन करवा के किया था काम, उसका नाम नहीं आएगा, क्योंकि ये काम वो भी कर रहे हैं। अच्छा, कुछ हुआ है प्राइवेट वीडियो है sociology में बच्चा सलीम कुरैशी जी, अगर प्राइवेट वीडियो है तो वो शायद से उसमें या तो वॉइस का कुछ इशू होगा या फिर कुछ तो लैग रहा होगा, इसलिए मैंने प्राइवेट किया। अदरवाइज sociology इज कंप्लीट, तो भी मैं चेक कर लेता हूँ। सेकंड के कुछ पार्ट्स मिस हैं, ऊपर नीचे होंगे, अदरवाइज वो मिस नहीं होंगे। अच्छा मैं देखता हूँ, ठीक है, मैं देख लूँगा। सल thank you sir Salim Qureshi ji, I will see to it. Okay, like करते रहिए गाइस, पाँच लाइक कहाँ से डबल डिजिट पहुँचाइए यार डेली बेसिस पे। तो ये स्टोरी आप लोग समझे, कंट्रोलर ऑफ क्रेडिट, तो ये कौन किसका बैंकर, ये दोनों सीन समझिए। आरबीआई तो था ही जो गवर्नमेंट का था, आरबीआई तो है, लेकिन साथ ही ये बैंक को कौन होल्ड करता है हमारी आरबीआई, तो मैंने बोल दिया कि आरबीआई, लेकिन ये बैंक का भी कंट्रोल मिनिस्टर से रखते हैं। तो इस तरह से ये लोग पैसा लेते देते हैं। तो क्या बोलेंगे ये सबको, ये सुधार की बात नहीं होगी ना, ये बात की जाएगी, क्योंकि देखिए जितना ज़्यादा नॉलेज पब्लिक में जाएगा, पब्लिक उतना ज़्यादा रिएक्शन करेगी, उतना ज़्यादा डिमांड भी करेगी। तो मोदी जी और उनकी जो गवर्नमेंट है बहुत अच्छी है कि जो चीज़ है वो ऑलरेडी वो छीन लो, अल्टीमेटली उसकी रिस्पेक्ट आएगी और उसके बाद और डिमांड नहीं कर पाएंगे। ठीक है, चलो। It also monitors the purpose और use of the credit. Purpose और यूज़ ऑफ द क्रेडिट मतलब क्या, आ, जैसे कि गांव में एग्रीकल्चर के लिए पैसा ज़्यादा देना चाहिए, ये सब बैंकों को पुश करता है एक्ट के थ्रू कि आपको इतना पैसा या इतना परसेंट बैंक आपको गांव में ही खोलने पड़ेंगे, क्योंकि बैंकर्स का क्या है, जहाँ पैसा वहीं जाएंगे, शहरों में ही जाएंगे, लेकिन उनको गांव में भी खोलना पड़ेगा। और पैसे का यूज़ कैसे करना वो भी दोनों को पुश करता है आरबीआई।
Qualitative method as bank rates, open market operation, variable reserve such as cash reserve issue, S L R, statutory liquidity ratio, ये सब मैं आप लोग को बता चुका हूँ। Control the volume of credit created, volume मतलब कितना पैसा, सौ करोड़ में से बोला ना तो तीन तीन परसेंट करके क्या पैसा कहाँ जाएगा, कितना रखना है, ये सब भी करता है। क्वालिटेटिव, अच्छा ये क्वांटिटेटिव था, ये तो क्वांटिटी यही बोल रहा हूँ, क्वांटिटी है, देखिए क्वांटिटी को करता है। क्वालिटी मतलब क्या, पैसा कैसे स्पेंड होगा, fixing margin requirement, credit rationing, moral moral suasion, regulate दी, ये गाइस बहुत है। हाउ रेगुलेट, एक होता है क्वांटिटेटिव मेजर्स, एक होता है क्वालिटेटिव, बैंकों को रेगुलेट करने के लिए। क्वालिटेटिव में क्या होता है कि फिक्स मार्जिन रिक्वायरमेंट, जैसे कि समझिए कि कितना परसेंट आपको लोन मिलेगा आपकी सैलरी का, जैसे कि आपकी प्रॉपर्टी सौ करोड़ की है तो आपको कितने परसेंट उस पर लोन लेगा, तो आपको सेवेंटी परसेंट तक का पैसा मिल जाएगा। ये जो मार्जिन्स होते हैं उसे बोलते हैं फिक्स मार्जिन रिक्वायरमेंट। क्रेडिट की रैशनिंग करना, जैसे कि कितना कितना पैसा कैसे कैसे दे सकते हैं आप, कितना पैसा आपके मतलब पास कितना पैसा है तो आप कितना तक दे पाएंगे, वो सब। और एक मॉरल सुएशन होता है, जैसे कोई बैंक अगर नहीं कर रही है, आ, सुन नहीं रही तो उसको बोलने का देखिए आप बैंक हैं ऐसे काम करेंगे, उन्हें समझाती है आरबीआई, अपने मुंबई ऑफिस में बुलाती है, मतलब आड़े से बोलती है कि देखो समझ जाओ, सीधी सीधी बात है, ज़्यादा होशियारी दिखाओ मत वरना लाइसेंस कैंसिल कर देंगे, दबदबा के बिटवीन द टू लेग्स भगा दिए जाओगे। तो ये मॉरल सुएशन होता है, ठीक है। Collect and publication of data, तो डेटा पब्लिक करती है कि ये सब मैंने आरबीआई के मालूम है, आरबीआई के साइट पे डेली रिपोर्ट आते रहते हैं, आरबीआई के एग्जाम के लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो सब कंपाइल करता है, जमा करके उसे पब्लिश भी करता है, दिखाता भी है। प्रमोशनल एंड डेवलपमेंट फंक्शन, अब क्या होता है, perform certain promotional and development function such as extending banking services to semi urban and rural areas. Semi urban मतलब समझिए मुंबई है, मुंबई के आजू बाजू में कुछ और भी छोटे छोटे सिटीज़ हैं जैसे नाला सोपारा, विरार, ये सब सेमी अर्बन है, मतलब पूरा अर्बन भी नहीं है और पूरा गांव भी नहीं है, तो उनके बीच में और गांव में भी फैलाना, तो ये भी काम कर रहा था। Providing security to depositors, security to मतलब कि आपको देखिए इतना पैसा मिल जाएगा। डिपॉजिटर मतलब क्या, समझिए कल को गाइस आपने दस लाख रुपया बैंक में रखा था और समझिए एक बैंक ने चोरी हो गई, बैंक बंद हो गई, तो आरबीआई आपको अपने तरफ से एक लाख रुपया देगी। जी हाँ, वन लाख रुपीज़ का है, I don't know बढ़ाया हो, लेकिन एक लाख तक का प्रॉमिस करती है कि अगर जिसका भी एक लाख तक का होगा तो उसको दे देगी गवर्नमेंट। अब बाकी नौ लाख का क्या है, देखिए इंडिया गरीब है, हमारी आरबीआई उससे भी गरीब है, आ, तो ये बोलते हैं कि भैया हम उतना तो नहीं दे पाएंगे, हम सिर्फ एक लाख रुपया देंगे।
समझे? अब किसी का साठ हज़ार था, बैंक समझो एसबीआई लेके भाग गई तो साठ हज़ार दे देंगे उसको। तो ये कॉन्फिडेंस रखता है ये सब और ये सब। और वो जो C R R S L R बोला ना, उसके थ्रू भी इंश्योर करता है कि आपको पैसा मिलेगा। Development of specialised institution for agricultural credit, industrial finance, ये सब के लिए बहुत मेहनत करता है आरबीआई। वह बहुत ज़्यादा मेहनत करता है आज से ज़्यादा। लेकिन ये जो अभी के जो गवर्नर है वो पपेट है। पहले के जैसे रघुनाथ राजन जो हो गए, रघुराम राजन, ये सब नहीं पपेट थे, अपना इंडिपेंडेंट काम करते थे। देश को क्या करना है, जैसे कि वो ना एक ट्राई करते थे कि इन्फ्लेशन ना बढ़ने दिया जाए। इन्फ्लेशन क्या बोलते हैं, वो बोलते हैं कि ये एक ऐसा हथियार है जो गरीबों के ऊपर मारा जा रहा है। महंगाई, गरीब कमाता सौ रुपया है, पहले अगर समझे इन्फ्लेशन कंट्रोल में है तो उसका खाने पीने का खर्चा तीस चालीस होगा, लेकिन महंगाई बढ़ती है तो खाने का खर्चा साठ सत्तर हो जाता है। तो वो बोलते हैं कि ये जो तीस चालीस रुपये का ये गरीबों पे कोड़ा बरसाया जा रहा है। हमारे मिनिस्टर्स इतने ज़्यादा अंधे हो गए, इतने ज़्यादा पागल हो गए, इतने ज़्यादा बेबुनियादी हो चुके हैं कि वो कुछ भी काम किए जा रहे हैं। आप पेट्रोल के रेट्स बढ़ते हुए देखोगे, आप देखोगे कि द ऑयल के रेट्स बढ़ते जा रहे हैं डे बाय डे। ऑयल का गाइस हमारा सिस्टम बहुत यूज़ है, एग्रीकल्चर पे पूरा ऑयल पे चलता है। फर्टिलाइजर्स जो होते हैं वो ऑयल से बनाए जाते हैं। आप जो ट्रांसपोर्ट करते हो ऑयल से यूज़ करके किया जाता है। इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, सीमेंट, सब के सब चीज़ें बहुत सारे ऑयल से बनाई जाती हैं। अब ये इकोनॉमी में बेस में ही अगर ऑयल यूज़ किया, महंगाई महंगाई ऊपर और महंगाई हो जाती है। आप वहीं पे देखोगे पेट्रोल डीजल के रेट बढ़ाए जा रहे हैं और कॉरपोरेट टैक्स को कम किया जा रहा है। कॉरपोरेट मतलब जो इंडस्ट्रियलिस्ट लोग पैसा देंगे उसे कम किया जा रहा है। क्यों किया जा रहा है? क्योंकि बोलेंगे कि भैया उससे क्या होगा, बहुत सारे इंडस्ट्रियलिस्ट पैसा कम देंगे और बहुत सारा बिजनेस खोलना चाहेंगे। कहाँ खुले बिजनेस? वहाँ पे आपने पेट्रोल का प्राइस का तो सीधा इम्पैक्ट हो गया, आपके कॉरपोरेट वाले का तो कुछ दिख ही नहीं रहा है टैक्स कम करने का। तो ये सब की सब बेकार चीज़ें, ये अब लुटेरे हैं, चाहे कांग्रेस, कांग्रेस भी लुटेरी थी, ये नई लुटेरे आ चुके हैं बीजेपी के नाम पे। सब लुटेरे हैं, चाहे कोई भी रहे, चाहे सपा हो चाहे बसपा हो, ये सब लुटेरे हैं, सब के सब लुटेरे हैं। इनको लगता है कि इनके पूर्वजों ने बहुत अच्छा काम किया कि पैसा लूट सकते हैं। गुमान देखोगे तो जो सपा के हेड थे अखिलेश यादव जी, जो आईपीएस ऑफिसर था वहाँ का हेड, ऐसे कुर्सी पे बैठे वो उनके चरणों में आके पैर पड़ रहा है। तो ज़्यादा गुमान है वो लोग को, बहुत ज़्यादा गुमान है, बहुत ज़्यादा तुर्रम लोग नहीं है। क्या कर सकते हैं ये लोग, क्या कर सकते हैं? इनकी औकात गाइस इतनी ही है कि किसी ना किसी की जान ले सकते हैं, बस, और कुछ नहीं कर सकते। इनकी हक, इनकी जो ज़्यादा ज़्यादा क्या चीज़ है, कुछ नहीं कर सकते ये लोग, कुछ नहीं कर सकते किसी का, जस्ट एक जान की धमकी दे देते हैं किसी को, वो उड़ा देंगे तुमको, बस, और कुछ नहीं इनके पास। तो ऐसे तो फालतू लोग हैं ये लोग। अदर फंक्शंस क्या करता है आरबीआई, मुझे ये ध्यान किया इंडस्ट्रियल फाइनेंस और गरीबों के ऊपर ये सब करते हैं तो पॉवर्टी एक तो देश में है इतनी, इनको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। इलेक्शन रियलिटी है, इलेक्शन के लिए सब किया जाएगा। आप लोग अवेयर रहिए, अपने लोगों में, अपने लोगों में सपोर्ट करिए और आगे बढ़ते रहिए। हाय सलाउद्दीन सिद्दीकी जी।
Hi Manoj Gupta ji, sir sociology बताओ ना। sociology ख़त्म कर चुका हूँ Manoj ji, if you are in lucky guys like कर दीजिए, अभी छः ही लाइक हुए, आप लोग चार लाइक करके डबल डिजिट में पहुंचा सकते हैं। क्या बोलेंगे आप लोग को, मैं निगेटिव नहीं हूँ किसी भी चीज़ को लेके, I am optimistic. मैं जानता हूँ भारत सुधरेगा, मैं सुधारने का तरीका ढूंढ रहा हूँ, मैं लोगों को इन्फॉर्मेशन के थ्रू बताना चाह रहा हूँ कि आप कैसे भारत को आगे लाए और आप खुद भी कैसे उसमें आ गया। आप लाखों करोड़ों कमा सकते हो गाइस, गिवन अपॉर्चुनिटी आप लाखों करोड़ों कमा सकते हो पैसे के टर्म में, और पीस के टर्म में भी आप बहुत पैसा कमा, मतलब शांति कमा सकते हो। आप ध्यान रखिए। लेकिन क्या हो रहा है, मौके ही नहीं मिलेंगे तो आप कभी नहीं, आप, आप सोच रहे हो कि यार मेरा क्या जा रहा है, ऐसा ऐसा मत सोचिए, सभी के लिए। Thank you Salahuddin Siddiqui ji. Manoj geography मुझे कंप्लीट करना है, डेफिनेटली उसे कंप्लीट करना है, उसे मैं कंप्लीट कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, हम नेक्स्ट टाइम जब मिलेंगे गाइज हम लोग। अदर फंक्शन क्या करता है, clearing house for setting account between its members banks, ये सब क्या lender, as a lender of last resort it also provide liquidity banks experience financial difficulty, मतलब जो इसका पैसा कम हो गया, अगर मार्केट में पैसा बांटना तो ये सब काम भी करता रहता है वो। चलिए अब हम लोग करेंगे कॉमर्शियल बैंक्स गाइस, वो करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। कॉमर्शियल बैंक्स मतलब क्या, बहुत अच्छा है, देखिए ये, आ, ये आप देख लीजिए, ये आपको बहुत ज़्यादा public private regional rural bank foreign banks ये सब आप जान जाओगे। ये सब डिमांड डिपॉजिट, ये बहुत important chapter, one of the most important chapter है गाइस ये। ये देखिए कोऑपरेटिव बैंक्स, ये आपको आ, इसमें भी है, जो एसपी कॉमर्स में भी है, डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के बारे में आपको जानना। देखिए ये सारी चीज़ें गाइस, प्लीज़ आपके हाथ जोड़ के मैं बोल रहा हूँ, मिन्नतें कर रहा हूँ कि मेरा वीडियो मत देखना, चलेगा, लेकिन ये पढ़ जरूर लेना गाइस, ज़रूर पढ़ पढ़ लेना ये सब, ठीक है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। Money Market इंस्ट्रूमेंट, ये सब देखिए, सर्टिफिकेट डिपॉजिट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप पाओगे यूपीएससी, चलो आपको मैं बोल देता हूँ, यूपीएससी का एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन यहीं से आएगा, इसी चैप्टर से आएगा। बेट लगा लो मुझसे, जो भी रहेगा, आप चार पाँच तारीख जो भी एग्जाम है आप मिलना, आपको क्वेश्चन यहाँ से मिलेगा, ठीक है बच्चों, इतना इंपॉर्टेंट। अब इतने से पेज पढ़ के आपको इतना मिलेगा, तो ये देखिए ये है सब यहीं से आएगा, ठीक है, इसलिए हम स्लो जा रहे हैं, समझाते हुए आपको जा रहा हूँ। सेबी भी देखिए सब है ये सब, तो मेक श्योर करें कि आप ये चैप्टर अगर आप करना चाहते हैं लाइफ में आगे, एटलीस्ट इसे अवेयरनेस काइंड ऑफ बहुत ज़्यादा इसे पढ़िए और अपने लाइफ में इसे इंप्लीमेंट करने की कोशिश करना। यस आई यस मैं पेपर पैटर्न बताना उसका, ओके हाँ geography का पेपर पैटर्न मैंने अपलोड नहीं किया, I will upload that thing. मतलब आप मनोज जी एटलीस्ट आप फॉलो कर रहे हो हमारे चैनल्स को, that's why. Like specific question कोई पूछता है, स्पेसिफिक चीज़ें पूछ रहा है, जैसे कि सलीम जी ने पूछा, सलीम कुरैशी जी ने पूछा, फिर इसी तरह से मनोज जी पूछ रहे हो आप, तो मालूम पड़ता है कि आप पढ़ाई कर रहे हो। लिटरली कुछ तरीके ना जिसे पता कर सकते हैं बच्चों, हम लोग एटलीस्ट थोड़ा सा ट्रुथ तो पहचान सकते हैं। तो एटलीस्ट आप हो और आप लोग हो कहीं ना कहीं जानते हो कि geography का पेपर पैटर्न नहीं है, कुरैशी जी स्पेशली जा रहे हैं कि कुछ वीडियो मैंने प्राइवेट की होंगी, तो वो सब बहुत अच्छा लगा बच्चा।
आगे बढ़िए बच्चों, विथ गॉड्स ग्रेस, माँ बाप की grace, your hard work, whatever you believe in, you will achieve the success. We are for the brilliant future of India. We don't want कि लॉस एंजलिस के डेजर्ट में जाके हम एंजॉय करें लाइफ को। We want our own country to develop. We don't need to move out of our country for good education, good health purposes. We want our country to develop. Let it be heaven again. Whatever be the way, let's people be happy. हाँ, rather than proving others, let's prove ourselves to whole of India. चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, हम लोग इंडिया को वापस से बहुत अच्छा देश बनाएंगे, सभी रिलीजन के लिए, सभी लोगों के लिए। का जो है पॉलिटिक्स असाइड, लेट्स ग्रो, पैसे में, पीस में, पोजीशन में, एजुकेटेड रहें, सबके पास रोबोटिक्स इंडिया में बच्चे हमारे गेम खेले, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, everything should be proper. I am not telling कि आप लोग को मैं कुछ और बता रहा हूँ, रूहानी दुनिया की परी आएगी, मैं वो बातें ही नहीं कर रहा, मैं रियलिस्टिक बातें कर रहा हूँ। साइंस में कहाँ आगे बढ़ना है, डिफेंस में कैसे आगे बढ़ना है, how we should be fit and fine in society, we had to achieve that thing, but government needs to support, otherwise there is no need of the government. ठीक है, चलो बच्चा मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then bye bye, have a great and nice day ahead. Sayonara, लेकिन वादे के साथ जरूर मिलेंगे दोबारा बच्चों। लाइक करिए, तीन लोग हैं गाइस, डबल डिजिट पहुंचा दीजिए बच्चों। चलिए बाय। ओके ओके ठीक है ठीक है, ऑल पेपर पैटर्न ठीक है, मैं अपलोड कर देता हूँ बच्चा, अपलोड कर देता हूँ, ठीक है। हाँ bye Sanskriti Pujari, bye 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 everyone. Guys like double digit में पहुंचा दीजिए, डबल डिजिट में। चलिए okay, most welcome dear, most welcome.